गुड इवनिंग गाइस मैं सुबह के उठी थी साढ़े चार बजे और मैंने दो बजे तक काम किया, लेकिन बीच बीच में रेस्ट करके कर लेते हैं, लेकिन काम जब तक कंप्लीट ना हो तब तक चैन नहीं आता, बिना किसी की मदद के काम करती हूँ। और फिर शाम के बज रहे हैं चार, ये तो मैं सबसे पहले प्रेस लेकर बैठी हूँ, क्योंकि अगर कपड़े सिमट कर अलमीरा में चले जाएँ तो बहुत अच्छा लगता है। और घर भी इस तरह से हो जाता है साफ़ सुथरा और खाली खाली, अगर कपड़े ही एक साइड पर पड़े हों तो बहुत ज़्यादा घबराहट होनी शुरू हो जाती है। तो मेरी प्रेस हो गई थी कंप्लीट तो मैं तह वाले कपड़े भी अपने बेड के साथ में ही लेकर बैठती हूँ। एक तरफ़ मैंने तह लगानी शुरू हो जाती है। जो कोई चादर होती है या कुछ और होता है तो वह मैं खड़े होकर तह लगा लेती हूँ, लेकिन जो बैठने वाले कपड़े होते हैं तो वो मैं लगा कर रखती हूँ। ये देखिए चादर रह गई थी तो मैं इसे अब तह लगा दूँगी तो मेरे कपड़े सारे अलमीरा में समेट दिए हैं अब। और अब मैं आ गई हूँ रसोई में तो मैंने किचन में आकर सबसे पहले साफ़ करती हूँ किचन को अच्छी तरह से। क्योंकि अगर हमारी किचन साफ़ ना हो तो शाम का टाइम है तो बिल्कुल भी खाना बनाने का दिल नहीं करता। और पहले जो बर्तन पड़े होते हैं दोपहर के या फ्रिज में से कोई निकालने वाले और सब्ज़ी बनाई थी वो सारे अच्छी तरह से साफ़ कर कर मैं उसे एक साइड पर रख देती हूँ। क्योंकि अगर फ्रिज में भी पड़े हों तो बर्तन उसे भी मैं बिल्कुल खाली कर देती हूँ फ्रिज को। रोज़ की रोज़ मैं फ्रिज को साफ़ करती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है भी मैं रोज़ की रोज़ जाली धोती हूँ, लेकिन उसमें बर्तन कोई भी हम मेरा, मैं फालतू नहीं रखती मतलब कहने का है। बिल्कुल एकदम से फ्रिज को साफ़ रखती हूँ, क्योंकि फ्रिज अगर अच्छा हो तो अगले दिन भी और भी रखने का सामान हो जाता है। और ये अब मैं भर रही हूँ ये पानी, क्योंकि ठंडा पानी बनाना है शाम को। टाइम, दो बार टाइम हाँ दो टाइम तो पानी बनता है। और एक घड़े वाला पानी भी पीते हैं, घड़े के भी हमारे आगे टूटी लगी हुई है। <laughs> और इसे पानी निकालना बहुत मतलब आसान हो जाता है। तो इसी कारण से अब मैं कर रही हूँ रात शाम के खाने की तैयारी। यहाँ पर मैं बना रही हूँ दाल और दाल की एक साइड पर रख दी है और दूसरी साइड पर मैं अपने बर्तन चिन रही हूँ, क्योंकि साथ ही साथ काम निपट जाए तो बहुत अच्छा लगता है। इस तरह से मैं अपना रोज़ का ये मेरा काम है, मैं जल्दी जल्दी से अपने काम को समेट लेती हूँ और यहाँ पर काट रही हूँ मैं दाल के लिए प्याज का तड़का लगाऊँगी और इसमें मैं अदरक और लहसुन नहीं डालती क्योंकि लहसुन तो बहुत ज़्यादा गर्मी होने के कारण गर्मी तो कम होने का नाम ही नहीं ले रही, इसी कारण से मैं नहीं डालती, सिर्फ प्याज ही डालती हूँ और ज़ीरा डालती हूँ तो दाल को तड़का भी लगा लूँगी। तो मेरा दाल का तड़का भी कट होकर तैयार हो जाएगा और मैं खाने वाले प्याज भी ज़रूर कट करूँगी इसके साथ। ज़ीरा वाली दाल अच्छी नहीं लगती, लेकिन प्याज वाली दाल अच्छी लगती है।
लेकिन हाँ जो लड्डू गोपाल को भोग लगता है, वो हम जीरे वाली दाल का ही लगाते हैं और कभी उनको जीरे वाली दाल में चूरी लगा देते हैं। यहाँ पर मैं तड़का रख रही हूँ, जिसमें मैंने घी, जीरा और प्याज डाल दिए हैं आधे, क्योंकि आधे प्याज मैं रख रही हूँ इनमें से। इसकी मैं आपको एक रेसिपी दूँगी, वो भी बहुत अच्छी सी जो मैं दाल के साथ बनाती हूँ। दाल अकेली नहीं बनती, साथ में कुछ ना कुछ हम बना लेते हैं, जैसे चटनी हो या फिर पनीर की भुर्जी हो। ये देखिए मेरी दाल थोड़ी सी गलनी शुरू हो गई है तो मैं इसी तरह से इसके ढक कर रख दूँगी। और यहाँ पर मैं आपको रेसिपी दूँगी पनीर की भुर्जी की। ये मैंने पनीर, धनिया, प्याज, अदरक, टमाटर और ये सब चीज़ें रख दी हैं, यहाँ पर मिर्च रख दी है। और अब मैं घी लिया है, जीरा लिया है और प्याज इसी तरह से हम भूनेंगे। बिल्कुल आसान तरीके से बताऊँगी, लेकिन आप ज़रूर बन, बनाना। जो चीज़ मैं इसमें बिल्कुल अलग डालूँगी, आप ज़रूर डालकर देखना, उसके साथ खाना बहुत अच्छा लगेगा, चपाती बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पर मैं हल्दी, मिर्च, नमक और धनिया पाउडर और काली मिर्च डाल रही हूँ, मैश किया हुआ पनीर डाल रही हूँ। तो ये हमारी पनीर की भुर्जी बनकर तैयार हो जाएगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना। इसमें मैंने मलाई डाली है, आप ज़रूर डाल कर देखना, ये बिल्कुल यूनिक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरी वीडियो को देखने के लिए। बाय।